दोस्तों, जिस ब्रह्मांड में हम रहते हैं वो बना कैसे, ये सवाल तो आपके मन में जरूर आया होगा। और इसके बनने की वजह क्या है? ब्रह्मांड हमेशा से ही सभी के लिए एक मिस्ट्री ही बना हुआ है। इस पर वैज्ञानिक हमेशा से ही कभी सटीक इक्वेशन नहीं दे पाए हैं, लेकिन सनातन धर्म के हिसाब से हजारों थ्योरीज हैं इस अनंत गैलेक्सी के बारे में कि ये कैसे बना और इसकी वजह क्या है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सनातन धर्म के हिसाब से गैलेक्सी या ब्रह्मांड जो अनंत तक फैला हुआ है वो इकलौता ब्रह्मांड नहीं है। इसके अलावा भी खरबों या इन्फानाइट नंबर के हिसाब से ब्रह्मांड मौजूद है, जो कि लगातार बनते और खत्म होते रहते हैं। सादा शब्दों में अगर कहें तो हम जिस ब्रह्मांड में रहते हैं वो एक तरह से मल्टीवर्स ही है। लेकिन सनातन धर्म के हिसाब से ऐसा कहा जाता है कि जब एक ब्रह्मांड खत्म होता है तो उसकी जगह दूसरा मल्टीवर्स क्रिएट हो जाता है। श्री विष्णु इस मल्टीवर्स के रूप में अवतार लेते हैं, यानी एक नए मल्टीवर्स का जन्म होता है। अकॉर्डिंग टू Hinduism, इस मल्टीवर्स के क्रिएट होने से पहले श्री विष्णु इस कॉस्मिक ऊर्जा से भरे ओशन में सो रहे होते हैं। और फोटोज में भी आपने देखा होगा श्री विष्णु एक बड़े सांप के ऊपर लेटे हुए हैं जिसके हजारों मुख हैं। एक यूनिवर्स को क्रिएट होने के लिए तीन शक्तियां काम करती हैं, जिसमें Lord Brahma as a creator हैं, Shri Vishnu as a maintainer हैं और Lord Shiva as a destroyer हैं। जब श्री विष्णु प्रतिक्रिया करते हैं तो एक ब्रह्मांड का निर्माण होता है, जिनकी नाभि से एक नाड़ निकलती है जो कि एक ब्रह्मांड के क्रिएट होने का प्रतीक है, जिसमें लॉर्ड ब्रह्मा ब्रह्मांड को क्रिएट करते हैं। अक्सर तस्वीरों में भी आपने देखा होगा श्री विष्णु की नाभि से एक कमल की पंखुड़ी निकलती है जिस पर ब्रह्मा बैठे हुए हैं। एक ब्रह्मांड के बनने का समय दूसरे ब्रह्मांड के अंत के समय पर ही हो जाता है। कहते हैं कि जब श्री विष्णु एक सांस लेते हैं तो हजारों ब्रह्मांड क्रिएट हो जाते हैं, जिस हर एक ब्रह्मांड में ब्रह्मा एज ए क्रिएटर मौजूद होते हैं। और जब वो सांस छोड़ते हैं तो सभी ब्रह्मांड का अंत हो जाता है, यानी ब्रह्मा का भी एंड हो जाता है। और जब दोबारा विष्णु सांस लेते हैं तो फिर एक बार हजारों ब्रह्मांड क्रिएट हो जाते हैं, यानी हजारों ब्रह्मा फिर से बन जाते हैं, और ऐसे ही चलता रहता है। लॉर्ड ब्रह्मा एक ब्रह्मांड को बनाते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे हम जिस यूनिवर्स में रहते हैं, ब्रह्मा यूनिवर्स में मौजूद सभी चीजों का निर्माण करते हैं, जैसे लाइफ, प्लैनेट्स, सन और खरबों तारे जो हमें इस फिजिकल वर्ल्ड में दिखाई देता है। लॉर्ड विष्णु हर एक मल्टीवर्स के रूप में अवतार लेते हैं और यही हर एक यूनिवर्स को संभालने का काम करते हैं। हम सादा शब्दों में कह सकते हैं, जो हमें इस दुनिया या ब्रह्मांड में दिखाई देता है उसे बनाने वाले ब्रह्मा हैं, लेकिन विष्णु के नेतृत्व में ये सभी घटनाएं होती रहती हैं, जो कि बिना किसी टाइम लिमिट के हर जगह मौजूद हैं और सभी का रखरखाव कर रहे हैं। यूनिवर्स के शुरू होने से लेकर खत्म होने तक वो हमेशा रहते हैं, लेकिन ब्रह्मा टाइम लिमिट के हिसाब से यूनिवर्स में मौजूद रहते हैं। कह सकते हैं कि वो यूनिवर्स में टेम्परेरी है।
सनातन धर्म के हिसाब से ब्रह्मा की उम्र सिर्फ 100 साल ही है और जब उनकी उम्र खत्म होती है तभी एक नए यूनिवर्स या ब्रह्मा का जन्म होता है। आप सोच रहे होंगे कि ओनली 100 ईयर्स, वेट, अब जरा टाइम को भी कैलकुलेट करते हैं। ब्रह्मा की उम्र 100 साल है, यानी वो 100 साल ही जीते हैं। हर साल में 365 दिन होते हैं और हम उनके 91 वर्ष के पहले दिन में हैं। जो दिन और रात हैं, इनके हिसाब से ब्रह्मा दिन में पूरे यूनिवर्स के जीवन को क्रिएट करते हैं और रात में यूनिवर्स का जीवन फलता फूलता है और सुबह आते आते खत्म भी हो जाता है, यानी विनाश, जो वैज्ञानिक के हिसाब से करोड़ों सालों में एक बार आता है। और हम ब्रह्मा के 91 वर्ष के पहले दिन में हैं। लेकिन आप दुखी मत हो, इनका पहला दिन बहुत बड़ा है। युग, लार्ज यूनिट ऑफ टाइम। दोस्तों जरा सोचिए, एक युग कितने हजार करोड़ों सालों का होता होगा। विष्णु पुराण के हिसाब से एक महायुग 4 युग के बराबर होता है, जैसे सतयुग, त्रेता युग, द्वापर युग और कलयुग जो अभी चल रहा है, जिसका रेशियो है 4:3:2:1। महायुग में काली युग सबसे छोटा युग है जो कि 4,32,000 साल लंबा है। द्वापर युग 8,64,000 साल लंबा है। त्रेता युग 12,96,000 साल लंबा है और अंत में सतयुग 17,28,000 साल लंबा होता है। तो आखिरी महायुग पृथ्वी पर 4.32 मिलियन ईयर्स का था, यानी 43,20,000 साल का। दोस्तों एंशिएंट इंडियन लैंग्वेज में महायुग को मनवंतर भी कहते हैं। पुराने जीवन के खत्म होने पर मनवंतर के शुरुआत में नए जीवन की शुरुआत होती है। जीवन 71 बार इवॉल्व होता है और डिस्ट्रॉय होता है। एक मनवंतर 71 महायुग गुजरने के बराबर होता है। तो 71 मल्टीप्लाई 4.32 मिलियन ईयर्स, इसका जवाब लगभग 306.72 मिलियन ईयर्स होगा। तो 306.72 मिलियन ईयर्स में पृथ्वी पर जीवन खत्म होता है और वैज्ञानिकों के हिसाब से पृथ्वी पर 252 मिलियन ईयर्स पहले जीवन का अंत हुआ था, जिसमें 90% से लेकर 96% स्पीशीज पृथ्वी पर खत्म हो गई थी। हर प्रलय के पहले के पीरियड को संधिकाल कहा जाता है, जो कि 1.728 मिलियन ईयर्स के बराबर है। अकॉर्डिंग टू मॉडर्न साइंस, प्रलय के आने से पहले का रिकवरिंग टाइम 10 मिलियन ईयर्स का होता है, जो कि हर 10 मिलियन ईयर्स में आता है। तो ब्रह्मा का एक दिन कितना बड़ा होता है आप सोच सकते हैं, जिसे एंशिएंट लैंग्वेज में कल्प कहा जाता है। 1 कल्प 14 मनवंतर और 15 संधिकाल के बराबर है। तो 1 कल्प यानी 14 multiply 306.72 million years plus 15 multiply 1.728 million years, जिसका जवाब होगा 4.32 बिलियन ईयर्स। तो ब्रह्मा का एक दिन 4.32 बिलियन ईयर्स यानी 4 अरब 320 करोड़ साल का होता है।
तो ब्रह्मा दिन में universe की क्रिएशन करते हैं और रात में जीवन पनपता और फलता और फूलता है। आखिरी में सुबह आते आते वो खत्म हो जाता है, फिर से नए दिन की शुरुआत होती है। अब समझ में आया कि हम ब्रह्मा के 91 वर्ष के पहले दिन में हैं। लेकिन रुकिए, दिन तो 24 घंटों का होता है। 4.32 बिलियन ईयर्स मल्टीप्लाई बाई 2, जिसका जवाब होगा 8.64 billion years as a universal scale. और मॉडर्न साइंस के हिसाब से भी लास्ट सबसे पुराना जीवन 4.28 बिलियन ईयर्स पहले ही हुआ था। महाकल्प हमारे ब्रह्मांड के हिसाब से एक कल्प का मतलब है 1 यूनिवर्सल डे। मंथ में 30 डेज होते हैं, तो साल में 12 मंथ होते हैं, जिसमें जीवन पनपता है और अपने कर्मों के हिसाब से खत्म भी होता है। और एक universe की एज होती है 100 ईयर्स, तो पूरे universe की एज 8.64 मल्टीप्लाई 30 मल्टीप्लाई बाई 12 मल्टीप्लाई 100 बिलियन ईयर्स, जिसका जवाब होगा 311.04 ट्रिलियन ईयर्स, जो कि महाकल्प कहलाता है। तो हम ब्रह्मांड के 51वें वर्ष के पहले दिन के कलयुग के 28वें महायुग के 7वें मनवंतर में हैं। तो जरा फिर से कैलकुलेट करते हैं। According to Hinduism, age of universe 50 universal years plus 6 महामन्वंतर plus 7 संधिकाल plus 28 महायुग। 50 यूनिवर्सल ईयर यानी 8.64 मल्टीप्लाई 30 मल्टीप्लाई 12 मल्टीप्लाई 50 बिलियन ईयर्स, जिसका जवाब होगा 155520 बिलियन ईयर्स। 6 मनवंतर यानी 6 मल्टीप्लाई 306.72 मिलियन ईयर्स, जिसका जवाब होगा 1840.32 मिलियन ईयर्स। 7 संधिकाल यानी 7 मल्टीप्लाई 1.728 मिलियन ईयर्स, जिसका जवाब होगा 12.096 मिलियन ईयर्स। 28 महायुग यानी 28 मल्टीप्लाई 4.32 मिलियन ईयर्स, जिसका जवाब होगा 120.96 मिलियन ईयर्स। तो सनातन धर्म के हिसाब से एक universe की उम्र 157.49 ट्रिलियन ईयर्स होती है और मॉडर्न साइंस के हिसाब से एक universe की एज 13.799 बिलियन ईयर्स होती है। दोस्तों, इससे ये पता चलता है कि सनातन धर्म के हिसाब से हमने सटीक इक्वेशन प्रोवाइड की है as compare to modern science, जिसमें शास्त्र बताते हैं कि एक ब्रह्मांड की उम्र 311 ट्रिलियन ईयर्स की होती है, जो कि पूरे वर्ल्ड में टाइम इक्वेशन के बराबर भी नहीं है। वैसे दोस्तों, ये तो लॉर्ड ब्रह्मा की एज की बात की हमने, लेकिन श्री विष्णु जिसके एक बार सांस लेने पर भी हजारों करोड़ों ऐसे ब्रह्मांड क्रिएट हो जाते हैं, तो उनकी एज क्या होगी? कमेंट में जरूर बताएं अगर उन पर वीडियो चाहते हैं, और जरूर बताएं कि वीडियो में आपने क्या सीखा। वीडियो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।